जय हिंद एस्पिरेंट्स, मैं रूबी ठाकुर स्वागत करती हूँ आप सबका SSBCrackExams चैनल पर। तो आज मैं आपसे बात करने आई हूँ आज नए टॉपिक पर, और आज का जो टॉपिक है दैट इज रिलेटेड टू आज का दिन, दैट इज द 28 फरवरी, और आज हम सेलिब्रेट करते हैं national science day. तो चलिए जानेंगे आज के पूरे वीडियो लेक्चर में कि क्यों 28 फरवरी के दिन ही हम जो है national science day को मार्क करते हैं। So every year, February 28th, India celebrates as the National Science Day. 28 फरवरी को National Science Day की तरह मनाया जाता है भारत के अंदर। एंड इसके पीछे का जो रीजन है that is the discovery of the Raman effect. अगर आप नाम देख रहे हैं तो यस, आपको एक नाम जरूर याद आया होगा, that is the CV Raman, जिनका पूरा नाम है चंद्रशेखर वेंकटा रमन, और नॉर्मली इनको हम सीवी रमन के नाम से ही जानते हैं। तो इन्होंने इस इफेक्ट को लॉन्च किया था, जो डिस्कवर किया था Raman Effect को, एंड उसी के बाद से 28 फरवरी को जिस दिन इन्होंने अनाउंसमेंट की थी उसी दिन को मार्क कर दिया गया है <clears throat> National Science Day. So this day serves as a reminder of his groundbreaking contributions to the science and technology, leaving behind a legacy that continues to inspire generations worldwide. It's not about कि जो Raman Effect जब डिस्कवर किया गया था सिर्फ भारत के लिए फायदेमंद था, वर्ल्ड वाइड इस चीज को बहुत ज्यादा सराहा गया था बिकॉज ऑफ फिजिक्स के अंदर इसको एक नया नाम दिया गया था। तो सबसे सबसे पहले बात करते हैं history of National Science Day की, क्या कब से इसे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। सो फरवरी 28 आज की ही तारीख थी और 1928, सो 1928 में ही रमन, सीवी रमन जी ने बोला कि yes we have discovered this effect, and उसको उन्हीं के नाम के ऊपर रखा गया, that is the Raman effect. इसी पर्टिकुलर लॉन्च के लिए इनको नोबेल प्राइज से भी नवाजा गया 1930 में, एंड इसी से ये बने थे पहले भारतीय जिनको ये अवार्ड दिया गया था। अब बात करें कि कब से हम इसे मार्क कर रहे हैं, so National Council for Science and Technology Communication 1986 में इन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कहा था कि हमें 28 फरवरी को मार्क कर देना चाहिए National Science Day में एक ट्रिब्यूट, एक रिस्पेक्ट देते हुए सीवी रमन जी की डिस्कवरी को, एंड गवर्नमेंट ने इसे एक्सेप्ट भी कर लिया था एंड डिक्लेयर कर दिया था 28 फरवरी को National Science Day. और सबसे पहली बार जब National Science Day बनाया गया था that was the year 1987 and the date was 28 February only. इस साल की बात करें थीम की 2024 की, तो इस बार की जो थीम है कहीं ना कहीं हम सब जानते हैं विकसित भारत की तरफ हम बढ़ रहे हैं, तो हर एक इवेंट का भी थीम वही होगा। And yes the indigenous technologies for the Viksit Bharat, made in India और विकसित भारत दोनों चीजों को एक ही उसमें समेट दिया गया। And the theme was indigenous technologies, Bharat की बनी हुई अपनी टेक्नोलॉजीज और उनको डाल दें हम विकसित भारत के अंदर। अब जानते हैं सीवी रमन जी की कुछ हिस्ट्री के बारे में। तो इनका जन्म हुआ था 7 नवंबर 1888, 1888, 7 नवंबर। तो इनका जन्म हुआ था तमिलनाडु में, और बात करें पूरे शहर की, that was the Tiruchirappalli. So CV Raman exhibited an early passion for the science and education. ऐसा नहीं था कि एकदम से इनका डिस्कवरी है, बचपन से ही इनके अंदर एक अलग सा जो पैशन था, एक फेवरेटिज्म था साइंस के प्रति। इनकी जो जर्नी थी स्टार्ट हुई थी टुवर्ड्स द साइंटिफिक एक्सेलेंस जब इन्होंने बैचलर डिग्री की थी फिजिक्स में from the Presidency College Chennai में। उसके बाद इन्होंने मास्टर डिग्री की अपनी यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा से।
उसके बाद जब ये प्रोफेसर एज अ प्रोफेसर काम कर रहे थे Indian Association for the Cultivation of Sciences in the Kolkata, उसी पर्टिकुलर टाइम पे एक ये आज तक याद रखने वाली जो discovery है वहां पर उन्होंने डिस्कवर की थी। And the Raman made his the most significant breakthrough in the year 1928 while conducting experiment. और पर्टिकुलरली ये इस पे काम नहीं कर रहे थे, he was working on some other thing and that was the scattering of light. So आप सबने बचपन में जरूर स्कैटरिंग ऑफ लाइट पढ़ा होगा कि किस तरह से एक व्हाइट लाइट आके अलग-अलग उसमें जाती है एंड विबग्योर आपको जरूर पता होगा नन जो हमें स्कैटर करने वाला। उसी टाइम पे ये ड-, इसके रिलेटेड ये पढ़ रहे थे स्कैटरिंग ऑफ लाइट एंड उसी टाइम पे एक अनयूजुअल फिनोमेना इन्होंने देखा एंड उसी discovery को आज हम Raman इफेक्ट के नाम से जानते हैं। So he observed an unexpected phenomena that would revolutionize the field of physics. This phenomena is also known as the Raman effect, demonstrated the inelastic scattering of photons by the molecules, providing valuable insights into the molecular structure and dynamics. जहाँ पे ये लाइट को स्टडी कर रहे थे उसी के बीच में इन्होंने देखा कि जो फोटोन्स और मॉलिक्यूल्स ये सब आपने जरूर साइंस में अपने स्कूल टाइम पे पढ़े होंगे, तो उसका स्कैटरिंग जब इन्होंने देखा एंड वहीं से हमारा नाम आता है आज के Raman इफेक्ट का। सो 1930 में जैसे कि मैंने आपको बताया इनको नोबेल प्राइज दिया गया था in the physics and he is the first Indian to receive this prestigious accolade. His pioneering research not only enhanced our understanding of light matter, जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट के बारे में ये पढ़ रहे थे, उसके बारे में काम कर रहे थे एंड उसी के साथ इन्होंने और भी ऐसे बहुत से फील्ड्स हैं जिनके अंदर इनको आज भी याद किया जाता है, जैसे कि technological advancement in the field such as the spectroscopy. अगर आप नीचे देखेंगे तो आज भी हमें जो सीवी रमन जी का स्पेक्ट्रोग्राफ है वो देखने को मिलता है। Material science and the telecommunications, इससे हटके भी इन्होंने जो हमें, अ, इन्होंने एक चीज नोटिस किया कि क्यों जो अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स है, हमें अलग-अलग इसमें से साउंड्स क्यों आती हैं, उस पर्टिकुलर चीज पे भी इन्होंने काम किया। So acoustics of the musical instrument where he investigated the physics behind the sound produced by the various instruments. अगर आज आप गिटार सुनेंगे तो गिटार के पीछे अलग आवाज है, सितार सुनेंगे तो उसके पीछे अलग आवाज है, तबला सुनेंगे तो अलग आवाज है। So yes, why these, uh, particular instruments are providing, uh, different sounds, उसके ऊपर भी इन्होंने काम किया। Additionally, he also worked in the field of crystal physics, edu-, uh, illustrating the behavior of light when passing through transparent materials such as the crystals and the gemstones. So yes, इसके ऊपर भी इन्होंने स्टडी किया, जैसे gemstones, आप सबने gemstones देखे होंगे, gems आप वियर भी करते हैं। So उसके बीच में से जब लाइट पास करती है किस तरह से बिहेव करती है, ट्रांसपेरेंट कोई भी मटेरियल हो किस तरह से उसका बिहेवियर होता है, उसके ऊपर भी सीवी रमन जी ने काम किया था। He also advocated the establishment of the research institutions and the laboratories to focus and the foster scientific inquiry and the innovation in the country. So अलग-अलग institutions, uh, को बिल्डअप करने का भी इनका ख्याल था, उसके ऊपर ये बात करते थे। Founding of the Indian Academy of Sciences, वो भी इन्हीं के द्वारा कराया गया था। रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट आप जरूर सबने सुना होगा, institute that continues to uphold his legacy by promoting excellence in the scientific research and the education.
So furthermore CV Raman अगर हम कंक्लूजन पे बात करें, सो नो डाउट इन्होंने खुद तो बहुत सारा काम किया है फिजिक्स के ऊपर, लाइट्स के ऊपर, क्रिस्टल्स के ऊपर, acoustics of the musical instruments के साथ, लेकिन साथ ही में वाज वेरी मच इनटू की एजुकेशन जो इंस्टीट्यूशंस है उनको एस्टैब्लिश किया जाए। साथ ही was more and more concern about the young minds की यंग माइंड्स के अंदर कैसे उनका साइंस जो है बिल्टअप किया जाए। So CV Raman was deeply committed to science outreach and education, recognizing the importance of nurturing young minds and fostering a scientific temperament among the masses. He believed in the democratization of the knowledge and strived to make science accessible to all sections of the society, inspiring countless individuals to pursue careers in the science and engineering. And इसी के साथ इनकी एक और बहुत बड़ी सोच थी कि जो महिलाएं, जो वुमेन है, उनको साइंस को ज्यादा से ज्यादा ऑप्ट करना चाहिए। तो चलिए, अगर आप नीचे इसमें इस पर्टिकुलर पिक्चर में नीचे आप टैगलाइन पढ़ रहे होंगे, so if the women of India take to the science they will achieve what even men have failed to do. So ये भी उनका कहना था, ये उनके एक थॉट प्रोसेस था टुवर्ड्स द वुमेन को ज्यादा से ज्यादा साइंस लेनी चाहिए। सो बेसिकली हम देख चुके हैं, he born in the 1988, 1930 में इनको नोबेल प्राइज मिला है। First Indian and non white to receive any Nobel Prize in the field of the sciences. His work on the scattering of the light led to his discovery of the Raman scattering and the Raman effect. He was so confident of winning and this was आज भी इनको याद किया जाता है इस चीज के लिए कि जब तक अनाउंसमेंट्स भी नहीं होती, वो सो कॉन्फिडेंट कि इन्होंने पहले से ही अपनी टिकट्स बुक करा ली थी। वो सो कॉन्फिडेंट कि उनको नोबेल प्राइज जरूर मिलेगा। So he was so confident of winning that he booked his tickets to Sweden 4 months before the announcement. So yes, ये था इनका पूरा का पूरा कार्य जो हमने एक शॉर्ट उसमें डिस्कस किया। बट यस, आज भी हम इनके लेगेसी को याद कर रहे हैं एंड आगे भी करते रहेंगे इसी तरीके ब्रेक थ्रूज, बिकॉज आज भी भारत जो है साइंस के फील्ड में अलग नाम बना रहा है, वर्ल्ड लेवल में अपना जो एक आ, मार्क छोड़ रहा है। लेकिन ये सब ऐसा नहीं है, हिस्ट्री में भी आज ये सब नींव की तरह काम किए थे and this was the first thing जो कि फिजिक्स के सेक्टर में बहुत ज्यादा रेवोल्यूशनाइजिंग एक डिस्कवरी आई थी। So that was all for this particular update. अभी आपके स्क्रीन पे कुछ कोर्सेज फॉर SSB interview, हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं, आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही there are the courses for NDA, CDS, AFCAT, you can enroll in this particular courses. While enrolling you can use discount code warrior ten. जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे you will be getting the 10% off on that particular course. So that's all for the day. Thank you so much for watching this video lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।